Hey hello everyone, welcome back to my YouTube channel Study with Arika. So guys, आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारा पार्ट सिक्स chapter twelve का, जिसमें इसके next two pages page number one forty five and one forty six cover up करेंगे। सो, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Open your books with page number one forty five and also make sure to subscribe the channel. तो देखो, इसमें हम how heavy how light पढ़ रहे हैं। आज हम करेंगे पोस्ट ऑफिस की। जो एक पोस्ट ऑफिस है उस पर हम पार्सल एंड लेटर्स कैसे पोस्ट करवाते हैं एंड उनके जो पैसे लिए जाते हैं, मतलब जो चार्ज करते हैं रुपीज़, वो किस हिसाब से करते हैं। तो सबसे पहले कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं, उनको करते हैं। Have you ever been to go post office? क्या आप कभी किसी पोस्ट ऑफिस में गए हो? अगर गए हो you can write it as yes, otherwise no. What different things do people go there for? तो लोग वहाँ क्या क्या करने जाते हैं? देखो, लोग वहाँ अपने लेटर्स पोस्ट करवाने जाते हैं, वो अपना पार्सल पोस्ट करवाने के लिए जा सकते हैं या कुछ मनी ऑर्डर सेंड करने के लिए जाते हैं, एंड कुछ लोग उस पोस्ट ऑफिस में बैंक वाली एक्टिविटीज़ करने जाते हैं। To purchase post cards, island envelope and stamps. अब इन्वेल्प क्या होता है, जिसमें हम अपने जो पोस्ट करने वाला लेटर है उसको पैक करके देते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ खरीदने के लिए, ये सब एक्टिविटीज़ करने के लिए हम एक पोस्ट ऑफिस में जाते हैं। How much does a post card cost? तो आपको अपने शहर का, अपनी स्टेट का बताना है कि वहाँ पे पोस्ट कार्ड की क्या कॉस्ट है। तो पोस्ट कार्ड थोड़ा सस्ता होता है, it cost up to zero point two five rupees, जिसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव पैसा। How much an island letter cost? Island letter post card से थोड़ा सा महंगा होता है, बट आपको अपने जो आपकी सिटी में प्राइस है वो लिखना है। So it cost to rupees two. समझ आया? ये सिंपल से क्वेश्चन थे जो आपको नोट डाउन करने थे। अब हम चलते हैं हमारे कैलकुलेशन वाले पार्ट पे। यहाँ पे आपको एक चार्ट दिया हुआ है प्रॉपर रेट्स का कि अगर आपको सिंगल पोस्ट कार्ड करवाना है तो वो उसके लगेंगे zero point fifty, it means fifty पैसा। अगर आपको प्रिंटेड करवाना है तो उसके लगेंगे रुपीज़ सिक्स। आइलैंड लेटर करवाना है तो उसके two point five zero rupees, जिसको हम लिख सकते हैं रुपीज़ टू एंड फिफ्टी पैसा, ठीक है। लेटर वेटिंग, अगर देखो एक तो ये पोस्ट हो गई हमारी, नेक्स्ट है लेटर वेट के हिसाब से। अगर आपका लेटर ट्वेंटी ग्राम का है, बाहर उसका देखेंगे कि वो कितना हैवी है, अगर वो ट्वेंटी ग्राम का है तो वो होगा रुपीज़ फाइव का, एंड ट्वेंटी से ज़्यादा होता है तो हर एडिशनल ट्वेंटी के लिए टू रुपीज़ ऐड कर दिए जाएंगे। जैसे सपोज करो यहाँ है फोर्टी ग्राम, आपका जो लेटर है वो फोर्टी ग्राम वेट का है। अब ये फोर्टी ग्राम में क्या है, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी ऐसे लिखेंगे ना इसको, क्योंकि ट्वेंटी के हिसाब से रेट करना है। सो, इस ट्वेंटी के कितने रुपीज़ हैं, फाइव रुपीज़। बट उन्होंने कहा है अगर एडिशनल करते हो, वेट और ऐड करते हो तो उसके फाइव नहीं, कितने लगेंगे, टू रुपीज़। It means ये फोर्टी ग्राम के लिए हमें कितने रुपीज़ देने पड़ेंगे, रुपीज़ सेवन। ऐसे ही एक पार्सल भी वेट के हिसाब से है, अगर उस पार्सल का वेट फिफ्टी है या फिफ्टी से कम है तो आपको फाइव रुपीज़ देने पड़ेंगे। एंड एडिशनल, एडिशनल कैसे फिफ्टी बढ़ता जाएगा। जैसे मान लो आपका हंड्रेड ग्राम का पार्सल है, पार्सल थोड़ा हैवी हो गया आपका, तो ये हंड्रेड में कितने फिफ्टी आए, two fifty. तो फर्स्ट वाले फिफ्टी का तो सेम ही रेट लगेगा जो है रुपीज़ फाइव, बट एडिशनल के लिए अब आपको पैसे कम देने पड़ेंगे, फाइव नहीं देने पड़ेंगे। इसके लिए कितने रुपीज़ हैं, थ्री रुपीज़। तो मतलब हंड्रेड के लिए हमें कितने रुपीज़ देने पड़ेंगे, रुपीज़ एट। समझ आया? ऐसे है। अब आपको आगे नेक्स्ट में एक कैलकुलेटरी पार्ट दिया हुआ है जिसमें आपको कैलकुलेशन करके बताना है कि एग्जैक्ट उस चीज़ का प्राइस कितना है। First one is how much will you have to pay for stamps on a letter weighing fifty gram. तो आपके पास एक लेटर है जिसका वेट फिफ्टी ग्राम है। तो सबसे पहले हम लेटर वाले में चलते हैं। देखो लेटर के दो प्राइजेस हैं, ये वाला इधर आ जाओ, ये लेटर का जो बॉक्स है, या तो वेट होना चाहिए ट्वेंटी या ट्वेंटी से ज़्यादा। तो हमारा कितना है फिफ्टी। अब इसके ट्वेंटी ट्वेंटी के पेयर बनाओ, कैसे बनेगा देखो, twenty gram plus twenty gram, ये कितना हो गया forty, and plus ten gram, तो ये कितना हो गया हमारा फिफ्टी ग्राम। अब पैसे देखते हैं कितने लगेंगे। फर्स्ट ट्वेंटी के लिए है रुपीज़ फाइव, सो इसके लिए लगेंगे हमारे रुपीज़ फाइव प्लस अब एडिशनल के लिए कितने हैं टू टू रुपीज़, तो इसके लिए हो गए हमारे रुपीज़ टू एंड इसके लिए भी हो गए हमारे रुपीज़ टू। यहाँ पे आप कम नहीं कर सकते क्योंकि अगर टेन है चाहे टू ग्राम ही है वो ट्वेंटी वाले रुपीज़ ही लेंगे। सो ये टोटल कितना हो गया five plus two seven, seven plus two nine. So it means इसका आंसर आएगा कि अगर मेरा पार्सल फिफ्टी ग्राम का है तो वो जो भैया है हमारे पोस्ट ऑफिस वाले वो कितना चार्ज करेंगे मेरे से, रुपीज़ नाइन। तो आप यहाँ क्या लिखोगे, they will charge rupees nine. Easy था। सेकंड पे चलते हैं। Akash wants to send a parcel of math magic text book. तो आपकी जो बुक है उसका पार्सल करना चाहता है आकाश एंड उस बुक का वेट कितना है टू हंड्रेड ग्राम। अभी हम पार्सल वाले रेट्स देखेंगे। सो पार्सल वाले रेट्स देखो कहाँ है, ये लास्ट आपके टॉपिक में। इसमें उन्होंने कहा था या तो फिफ्टी फिफ्टी से ज़्यादा हो या एडिशनल फिफ्टी, बट हमारे बुक का वेट कितना है जो आपकी मैथ की बुक है टू हंड्रेड ग्राम, और हमें पेयर किस में बनाने हैं फिफ्टी फिफ्टी में। तो देखो फिफ्टी प्लस फिफ्टी ये कितना हो गया hundred gram. Now again fifty plus fifty ये कितना हो गया हमारे पास टू हंड्रेड ग्राम। समझ आया? अब पैसे देखते हैं कैसे लेंगे वो भैया। फर्स्ट फिफ्टी के लिए तो वो कहते हैं मैं रुपीज़ फाइव चार्ज करूंगा तुमसे। नेक्स्ट के लिए क्या है फाइव की जगह थ्री, मतलब वो थोड़ा कम ले रहे हैं। अब इसके लिए थ्री, नेक्स्ट है कि और फिफ्टी, इसके लिए भी थ्री, फिर लास्ट में कितना हो जाएगा ये थ्री। सो देखो टोटल कितना हो गया five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen and fourteen. तो उस बुक को पोस्ट पार्सल करने में, पोस्ट करने में कितने पैसे लग जाएंगे आकाश के, फोर्टीन रुपीज़। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, Akash have to charge with rupees fourteen. So यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा रुपीज़ फोर्टीन। समझ आया? नेक्स्ट पेज पे चलें। ये था आपका page number one forty five. Next page है, आपको इसमें भी सेंडिंग ही करनी है पार्सल के, आपको कुछ वेट दिया हुआ है उसके हिसाब से। इसको थोड़ा जूम करते हैं।
Read the weight shown in the picture. तो इस पिक्चर में देखो कितना वेट दिखाया गया, ये वेटिंग मशीन दिखाई गई है, वेट है टू हंड्रेड से टू फिफ्टी के बीच में। सो ये कितना हो गया one two two hundred twenty and two hundred thirty के बीच में, तो टू हंड्रेड थर्टी के बीच में हो जाएगा two twenty five gram. And उसकी कॉस्ट निकालनी है, कॉस्ट कैसे निकालोगे, वैसे ही सेम चलेगा जैसे पीछे था। हमने क्या पढ़ा था कि फिफ्टी के लिए कितने रुपीज़ हैं, rupees five, and additional fifty के लिए है थ्री, और इसने कितने का पार्सल किया, टू ट्वेंटी फाइव ग्राम का। तो इसको कितने पेयर्स में डिवाइड करेंगे, फिफ्टी फिफ्टी का। तो जल्दी से करते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे फिफ्टी प्लस फिफ्टी, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी के हिसाब से भैया पैसे लेंगे। ये हो गया हंड्रेड, then fifty fifty ये हो गया टू हंड्रेड एंड नेक्स्ट आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव। तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, टू ट्वेंटी फाइव ग्राम के। अब पैसे कैलकुलेट करते हैं। फर्स्ट फिफ्टी के लिए है बच्चे पाँच रुपये, उसके बाद जितने भी फिफ्टी ऐड करोगे उसके लिए कितने रुपीज़ हैं, तीन रुपये। सो यहाँ आ जाएगा तीन। अब देखो ट्वेंटी फाइव है बट भैया तो फिफ्टी के हिसाब से पैसे लेंगे, तो ये भी कितना हो गया, थ्री हो गया। सो देखो काउंट करो कितने पैसे हो गए, five plus three eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen and seventeen. तो वो कितने रुपीज़ लेंगे उस पार्सल को करने में, रुपीज़ सेवनटीन। समझ आया? नेक्स्ट पे चले, how many stamps. ये सिंपल सा था, आपको एक चार्ट दिया हुआ था जिसमें हमें पैसे कैलकुलेट करने थे और ये पैसे किसके हिसाब से है, हमारे पार्सल के वेट के हिसाब से। Next one is how many stamps. Rahul need stamps of rupees twenty five for his parcel. तो राहुल को एक पार्सल, जब भी हम कोई पार्सल सेंड करते हैं उसके ऊपर यहाँ पे एक स्टैम्प लगानी पड़ती है। तो राहुल को रुपीज़ ट्वेंटी फाइव की स्टैम्प चाहिए। He went to the post office. Only stamp of rupees one, two, five and ten were there. तो राहुल पोस्ट ऑफिस गया तो पोस्ट ऑफिस वाले भैया कहते हैं ट्वेंटी फाइव की कोई स्टैम्प नहीं है हमारे पास, हमारे पास तो rupees one, rupees two, rupees five and rupees ten की स्टैम्प्स है। तो आप क्या बता सकते हो राहुल ट्वेंटी फाइव रुपीज़ कैसे पूरी करेगा? देखो बहुत सिंपल है, या तो राहुल वन वन वाले ट्वेंटी फाइव ले ले, वन वाले ट्वेंटी फाइव स्टैम्प्स ले ले तो उसके ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पूरे हो जाएंगे, या वो फाइव फाइव वाली फाइव ले ले तो उसके ट्वेंटी फाइव पूरे हो जाएंगे। अदरवाइज वो टेन टेन वाली टू ले, ये कितने हो गए ट्वेंटी, एंड फाइव वाली वन ले ले तो वो भी कितने हो जाएंगे ट्वेंटी फाइव। तो सिंपल आपको ऐसे कॉम्बिनेशन बता के बनाना है कि उसको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ कैसे पूरे होंगे। तो देखो फर्स्ट कॉम्बिनेशन है, एक एक रुपीज़ की पच्चीस स्टैम्प्स ले लो, वो पच्चीस रुपए की हो गई। दो रुपए की बारह ले लो, मतलब ये कितनी हो जाएंगी ट्वेंटी फोर, एंड एक रुपए की और ले लो, ट्वेंटी फोर प्लस वन कितना होता है ट्वेंटी फाइव। अदरवाइज पाँचों पाँच पाँच रुपीज़ की ले लो, ट्वेंटी फाइव हो जाएंगी। या दो टेन टेन की ले लो, ये दो टेन टेन की कितने की बन गई ट्वेंटी, प्लस एक फाइव रुपीज़ की स्टैम्प ले लो तो ये भी कितना बन जाएगा ट्वेंटी फाइव। एक और तरीका है इसको बनाने का, that is टेन रुपीज़ की तो एक लो एंड फाइव रुपीज़ की तीन ले लो। सो ये भी कितना हो जाएगा, ten plus fifteen twenty five. So बहुत सारे ऐसे कम्बिनेशन बन सकते हैं, हम और भी कम्बिनेशन बना सकते हैं। कैसे, देखो वन वन की टेन स्टैम्प्स ले लो, है ना, टू टू की फाइव स्टैम्प्स ले लो, ये कितना हो गया टेन, और इसके भी कितने रुपीज़ हो गए टेन, बचे कितने, उसको फाइव रुपीज़ और पूरे करने हैं, तो फाइव रुपीज़ की वन स्टैम्प ले लेगा वो, तो इससे उसके कितने रुपीज़ पूरे हो जाएंगे ट्वेंटी फाइव। सो जितने मर्जी कम्बिनेशन बना सकते हो, आपको इसमें जस्ट ये कम्बिनेशन बना के दिखाने थे, ठीक है। सो आज का लास्ट टॉपिक करते हैं इस पेज पे, our weight together. Together होता है जब हम दो चीज़ों का वेट इकट्ठा कर देते हैं। जैसे मैंने आपको एक टॉफ़ी दी एंड एक चॉकलेट दी, ये टॉफ़ी है टू ग्राम की, चॉकलेट है फोर ग्राम की, तो टुगेदर एक साथ ये कितनी हो जाएंगी सिक्स ग्राम। बस वही टॉपिक है, जल्दी से देखते हैं। A frog was struggling to escape from the mouth of a crow. यहाँ आप देख रहे हो ये जो फ्रॉग है ये उसके क्रो के माउथ से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। How can I escape, the frog thought. Suddenly a trick came to his mind. He asked the crow, are you good at arithmetic? तो फ्रॉग के दिमाग में ना एक ट्रिक आई, वो चालाकी चलने लगा। उसने क्रो को कहा कि क्रो, क्या तुम्हें मैथ्स आता है? If yes then I will ask your problem. तो क्रो को वो कहता है कि अगर तुम्हें मैथ आता है अच्छी, तुम्हें एडिशन सब्ट्रैक्शन आते है, तो मैं तुमसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। ध्यान से सुनना क्या क्वेश्चन पूछा फ्रॉग ने। Your weight is six fifty. Crow का वेट कितना है? Six fifty gram. And I am of one forty five gram. तो वो फ्रॉग कहता मैं कितने वेट का हूँ, मेरा मेरा वेट कितना है, मैं कितना हैवी हूँ, one forty five gram. How much do we weight together? Together अभी बताया, मतलब हम दोनों का टोटल वेट कितना है। सो टोटल करके देखो ये कितना बन गया, it will be seven ninety five gram. अब क्रो तो देखो इंटेलिजेंट है, तो जैसे ही क्रो ने ये बोलने के लिए अपनी बीक खोली, अपना मुंह खोला, जो फ्रॉग है वो भाग गया, क्योंकि फ्रॉग फ्रॉग तो उसका मुंह खुलवाना चाहता था कि ये बोले और मैं भाग जाऊं। बट क्या आपको पता है जो फ्रॉग है उसने क्या आंसर दिया होगा? उसने बोला होगा कि हम दोनों का वेट क्या है, सेवन नाइन्टी फाइव ग्राम। सिंपल, ये कंसेप्ट समझाने के लिए आपको एक स्टोरी दी गई कि टुगेदर का मतलब है जब हम दो चीज़ों के वेट को ऐड कर देते हैं, उनको प्लस कर देते हैं, ठीक है। सो ये था आपका पेज नंबर वन फोर्टी सिक्स। कल हम इस चैप्टर को ख़त्म कर देंगे, कल इसके सिर्फ आपके लास्ट टू पेजेस रहते हैं, page number one forty seven and one forty eight. आज की क्लास में कोई डाउट हुआ you can ask in the comment section. I will see you soon in the next video. Till then take care and bye bye.